इस भी क्लास नेक्स्ट टोपिक है पोलराइजेशन ऑप लाइट वे इसका पहला टोपिक है कि अनपोलराइज लाइट क्या होती है भी अनपोलराइज लाइट क्लास बातें नहीं करने भी अश्करी थे माइनिग्श एक लाइट लाइट यक्ट्रमागनेटिकंटिक वल्ट लो घचि लाइटी वाइपरीट करते हैं और कुछ यह से बंवन करते हैं पामतों अब लोगों ने पीत्र नलाइट के वाइप हो ध्र करते हैं एक फिल्ड कैसे करते हैं और एक फिल्ड के इसके पर पेंडिक लोग करते हैं यह सर ना इसको दिखाते हैं एसी डॉट से भी तो इसको बोलते हैं अन पॉलराइज लाइट लिए लिखो लाइट इस एए इलेक्ट्रो मेगनेटिक वेव light is a electromagnetic wave and and its field vector and its field vector are vibrating and its field vector are vibrating in different direction in different direction it is called unpolarized light it is called unpolarized light स्माझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है देखिए जो लाइट आप कहीं से भी ले रहे होई संदे बल्लब से टोर्च से कुछ भी तो सारी क्या है अन पोलराइज रहा है अपने सुना होगा डरेट सं को नहीं देखना चींए सकती है लेकिन सं को देख सकते हैं थ्रोधा संक्लासीज या क्या करता वे और संक्लासीज क्या करते हैं लाइट को फिल्टर कर देते हैं ठीक है लाइट को क्या कर देते हैं फिल्टर कर देते हैं मतलब उसका एक कंपर्ट को ब्लोग कर देते हैं किसी एक को ऐसे आएगी या पर ऐसे आएगी एक को क्या कर देते हैं वो ब्लोग कर देते हैं उसको बोलते हैं पोलराइज लाइट लाइट को मजबूर करना किसी ए polarization of light, polarization of a light, like it is a phenomena, it is a phenomena in which, it is a phenomena in which, in which we resist, we resist the vibration of light, the vibration of light, we resist the vibration of light into a particular direction, into a particular direction, we resist the vibration of light into a particular direction, एक direction में light को रिजिस्ट करना चलने के लिए हैं, मजबूर करना भी, उसको क्या बोलते हैं, polarization बोलते हैं, light is called, एनले कि यह light is called polarized light भी, light is called polarized light, light को क्या बोलते हैं, polarized light बोलते हैं, light is called polarized light, यह light किसका की अउनला सिम्बल हाई भी, polarized को कि इसको की डोट नहीं हैं, ऐसका हैं, रन पोलराइज लाइट रहे है यह क्या पोलराइज लाइट फोलराइज लाइट ठीक है अब इस पे जो लिए कि पोल्राइजिसन क्या रवागीज होती है देखाथ तरीका समझेगा स्टॉपिट को वी ओग लिए अपने कड़ेखना घ्रिल लगी इसमें दिख रही हैं ऐसे देख रही है नहीं देख रही है मैं यहां से पैन फेक रहा हूँ इसके आर पार जा रहे हैं पैन मालेते मैंने बहुत से पैन फेक के भी पैन जाना है यहां से पैन फेक हूँ तो पैन की डिरेक्शन कुछ भी हो सकती चलगूमने की भी कुछ भी डाइक समझा सकता है यह अन पॉल राइज अब कर लोगे अब इस जंगले से बाहर कौन ची पहन जाएंगे भी यह जंगला ऐसा अब आपका ठीक है इससे बाहर यह जाएगा इसको ब्लोग कर दे गए तो यह जा सकते हैं लाइट क्या कर दिए दो तरह सब्सक्राइ लाइट को हम यह करता है फिल्टर कर देता है पॉल्राइजर को रोक्रेश में प्लराइजर मा प्लराइज को रह्यें किया ब्लॉख करेगा इसको पहर घ Minh किहांगे इस पीछी हे ने घ Mmm progress खुलना शुरू करते हैं और 90 में यह लिएंग आहिस है कि आ रहा है कि ने कसे चांग पर आउया मैं मिल रहे हैं तो गन्हें आपक अगभलेिट लियूट्न Karl aber ने गया कि दो पॉल्लिटली पॉल्त MARY से इसको बॉलते है पॉलराइजर इसको बोते है कि रहे चो बन रहा है jsब है कि घुलने के लिए यह दो उससे को बोलते हैं यह एक्सपरिमेंटल डेमॉस्ट्रेशन वो fabrics हमारे है तीं पास एक लाइट थी rapid ऐसे निकल रहे थी इच्ण पॉलराइज लाइट जो इसने इसमेंट किया हो बता रहा हु को मैं यह क्या है इसे एक अन्पॉल्राइजल लाइट अबी कि इसको पास करवाया गया कि क्रिस्टल लिया इनों ने भी प्रिस्टल से पास करवाया कि जबतना है किसा । किसी सबस्टक का प्रियृस्ट करोंब ऑगा心 के सबस्ट कर इüoooo किसी सबस्टन्स का प्रोवास कॉम्थे और इस को टॉबें किसका क६ें जब जे किसा करा något तोरमलिलिंज का ही वैं है ठीक है अब यहां पर लाइड आ गी है यह ठीक है और यहां पे रुने क्या कि एक कर्ष्टल लगा दिया है क्या फ्रह करने के लिए हे जो लाइड है जो निकल रही है पोल्राइज है अट को क्य quicker भी इसको बोला गया पोल्राइजर भी पॉल्राइजर इसको बोला गया अगर なजर है लड़ आई देखिए दुख यूज्ज किए ले क्रिस्टल्स टॉर्मिल्स किकलि उच किया गए एक क्या करने के लिए पोल्राइज करने के लिएaya क्या वनिय מ׹तलिंए कें पावगे तो यहांपे जो लाइट निकले के ओने चीए फोल्राइज होने चीए यह कौन सी बिल्डिम है फोल्राइज बीम ना टो लिख लिखिल जी ने सिम्पल ने bats करना भी आपको लिखो we have a unpolarized light experiment कैसे किया गया we have a unpolarized light which is passed through the which is passed through the a tourmaline crystal which is passed through a tourmaline crystal टॉर्मिलीन क्रिस्टल ठीक है कॉल्ड पॉल्राइजर क्या ना में इसका पॉल्राइजर पॉल्राइडी बोलते हैं इसको पॉल्राइजर and we obtained a polarized beam पॉल्राइज बोल्राइज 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 ब वीच इस पैरलेल टो पॉल्लाइजर वीच इस पैरलेल टो पॉल्लाइजर कॉल्लेड इनलाइजर वी यह बहुत से बढ़ाएंगे उल्टे पॉल्टे से कॉल्ले इनलाइजर के ना मैं इसका इनलाइजर and we obtained light भी एंड वी ओप्टेंड ए लाइट जब सिरा लाइट पास करें कि उनको लाइट मिलेगी यहां से भी कंडिशन क्या रखिया भी मने इसको क्या रखा गया पैरलल रखा गया अगे लिखे देन वी रोटेट देन वी रोटेट एनलाइजर इसको गूमाना सुरू कर दिया हम लोगो ने जिब कुमाना सुरू कर रहे हो गए यहां पर इंटेंस्टी कम लग जाएगी इसके लिए इसके लिए बुक में एक बड़ यूज कि आगे लिखो वेन वेन एनलाइजर वेन एनलाइजर इस परपेंडिकुलर तो पोलराइजर इसके लिए बुक में एक बड़ यूज किया गया है वेन प्लेन ओफ एनलाइजर इस परपेंडिकुलर टू प्लेन ओ पोलराइजर की बात अब भई आया कि नहीं आया देन इंटेंस्टी ओप लाइट इस जीरो भी यहां में क्या मिलेगी मेरे को जिरो लैट मिलेगे भी इस पॉन में आया कि नहीं आया इट मीन देट है लिखिये इट मीन देट लाइट पासिंग थ्रो दा पोलराइजर लाइट पासिंग थ्रो दा पोलराइजर बिकेम पोलराइज लाइट भी बिकेम पोलराइज लाइट समझ में आई बात मतलब हमने एक तरीका सीख लिया लाइट को पॉल्डराइज करने का भी हो जाएगा भी देखो इसके बाद ने इसके बाद तुर्ण टोपिक है लाउप मलास मैं भी नहीं करवांगा भी इसे पहले कुछ और पॉइंट करवाने मेरे को भी इस एक्सपरिमे करना भी आपि लोग ने सबस्राइब करने का कोई और तरीका वह बहुंआ ची है ठीक है यह तो लोगों ने क्या कि एक्समेंट करना आप सुरू कर दिया जाए मैं जाए लगों कि एक सक्रेंटीस्ट आया विर्विस्टर वे उसने एक और तरीका बनाया है क्रिस्टल ना य लाइट को तोड़ा गया दो बागों के अंदर भी कुछ पाट ऐसे लेंगे कुछ पाट ऐसे लेंगे लाइट को फिल्टर करना सुरू कर दिया नहीं हो जाएगा भी अब अब कि दधिए प्रण अपर राइजिश्ण व्लाइट वाई रिफ्लेक्शन आप देखिए बीव स्टिर 21 स्ट आभ है प्री स्ट निकाना होगा एस और नो रिफ्लेक्शन भी होती है अपने भी अपसर किया दिवार पे कुछ दिखाई देर आपको भी यह सर नो उस लाइट को फिल के जिए भी उस लाइट वो लाइट आंखों के बड़ी अच्छी मानी जाती है आपको क्यों बोलते है कि आप इवनिंग टाइम पे लेघ्र पानी जो रही है तो हो सकता पोल्राइज हो güey समाझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि lower tab segunda डाइब कि यह नहीं होतीं तो पर्समाझ में आया ay कि यह नहीं आया तो लाइट का एक पार्ट क्या होता है रिफ्रेक्ट होता है यह बात आए थी परिवस्टर ने यह लाइट आ रही है अभी कलास यह एक अन पॉलराइज लाइट है Wahl इसने experiment किया जो ह्वाइट लाइट का रीफिड हो रहा है और एक पाट क्या हुराइए रिफी भी हो रहा है पाणे से लाइट करती दिवार पे पैटर्स लाइब तो जा अगिंट है पॡ्रोलम क्या है अब क्यों सहू नहीं चिसा है 232 जous यह हैं तीम है यह कौन सी है रिफ्लेक्ट बेम की जा इसने ऑपत्रेंट कि अश्क्री हिस्إल हर अंड एंगल के ऑपर अब को अबज़र कर एक्सपरिमेंट को अबज़र कर रहा है उसके कैसा एंगल दिखाए दिया जिसके लेट क्या बन गई पॉल्राइज बन गई इस एंगल को नाम दिया गया एंगल पॉलराइजेश्ट इस एंगल को भी इससे बनी है आग यह सर ना यह क्या है चैंट अप्रिफ्लेक्ष्टर यह क्या है एक ही बना लगते हैं में को उस्तों वैयलियो और एक और अबजरुरिंस ना यह जो यह कंपलीटली पॉलराइज हो गई तो एंगल बीट्वीन इस बीम और इस भी में क्या बन गया कि इसका एक्सपरिमेंट तक कि स्वाज में आया के नहीं आया है दो तिन पॉइंट यूज करने आपको इसके ब्रिस्ट्र लागर अब इसमाइब आपको ला नहीं उता रहा है तो कि अब बसार हो एक्सपरिमेंट किया था लोगे दुबारा प्रिक्ट हुआ है और कमप्लीट लिए पॉल्राइज था लुका दिखते नहीं थी यह भी अनपॉलराइज ही था स्टार्टिंग में तो इस नहीं किया इस एंगल को चेंज करना सुरू कर दिया भी एक खास एंगल पे बिम्स क्या बन गई पॉल्राइज बन गई यह सर न अगरे बन रहा था नंटी डिग्री यह ताभी आपका एक्सपरिमेंट्स नियागरम बनाओ इसका आगा पॉल्राइज को बड़ा टॉपिक नहीं है लेकिन यहीं अगलाज जो साउंड वेव को और लाइट वेव को डिफ्रेंशिट करता है यहां पर साउंड वेव कम नहीं करेंगे आप साउंड वेव को फिल्टर नहीं कर पा हुए लेकिन वेन अपोलराइज बीम वेन अपोलराइज लाइज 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 and one part is reflected One part is refracted and one part is reflected आगे लिखिये The refracted light The refracted light is unpolarized Refracted light is unpolarized जो refractive light होगे हो क्या होगे Unpolarized होगे ब्यमें सह कर पाओगे And a particular angle of incident, reflected beam became polarized, reflected beam became polarized, okay. This angle of incident is called, this angle of incident is called, angle of polarization, this angle of incident is called, angle of polarization, क्या नम दिया एस एंगल को उनने, angle of polarization, इसका यूज करना मेरे को लाग के अंदर भी, कर पाओगे, अब देखिए क्लास, देखो एक बार दुबार डागरम देखिएगा, यह दो बीम है, और यह बीम है, क्या कर रहे हैं? रिफ्लेक्शन से हो कर रही हैं, तो यह एंगल यह बड़ाबर ही होना थी हैं भी, आई आर इक्सपरिमेंट के दोरां तो काम किया इनने, ठीक है भी, अब इसका एक्सपरिमेंट था क्या भी, इसके लाज क्या बना एस एक्सपरिमेंट से भी, देलिखिए यह नेक्स्ट प्रेड बना एक इसका बिरिविस्ट लावे, एस भी ख्लास नेक्स्ट टॉपिक है बिरिविस्ट लाओ, यह लाग क्या बोलता है, एक पर लिख लिख लिखिए, भी, एंगल ओफ पॉलराइजेशन इज आलवेज इक्वाल टू इज आलवेज इक्वाल टू रिफ्रेक्टिव इंडेक्स रिफ्रेक्टिव इंडेक्स आफ दा मीडियम रिफ्रेक्टिव इंडेक्स आफ दा मीडियम ठीक है इसका मतलब क्या है वही देखिए लिख वाया है, टेंजेंट आई पी इस एक्वाल टू मिउ, यह प्रिविश टू लावे, यह नि जो एंगल आप यह एंगल है ना यह डिपेंड करता है मीडियम के ओपर भई, सिदी सी बात यह है, हर एक मीडियम का लग होगा है, कर पाऊगे, अब क्यों संद्ध इको पूर पूरूफ के दो तरीके हैं यह तो लाव मान के यह पूरू कर दो किन के बीच में कितना है 90 डिगरी यह एक्सपरिमेंट भाइख जो जरुआ वह इसी से अभी अभी जब यह लाइट बीम्स क्या बन की थी पॉलराइज वक्ति अंकल क्या बज़र किया नोने कि 90 डिगरी यह कि यह इसको मान गेप परू कर दो स्वेसर आपक सिंगा दो तरीके हैं या तो ला आम मान के पूरू कर दो यह इसको मान के फूरू कर दो गकोड़ा क्या कर ज़ schautए इसको मानべp referral कर दो UKela drug je जिए प्रूफ में लिखियेगा प्रूफ लिखो फ्रॉम दा एक्स्पेरिमेंट फ्रॉम दा एक्स्पेरिमेंट वी अब्जर्व देट फ्रॉम दा एक्स्पेरिमेंट वी अब्जर्व देट दा एंगल बिट्विन दा एंगल बिट्विन रिफ्रेक्टिड बीम रिफ्रेक्टिड बीम बिकेम 90 डिग्री बिकेम 90 डिग्री कितना एंकल बन रहा बाई 90 डिग्री बन रहा है तो आपको यह लाप पूरू करना है कैसे करोगे भी देख लेजिए अकॉर्डिंग टू सनेल लावी क्योंकि रिफ्रेक्शन तो होई रही है अकॉर्डिंग टू सनेल ला एक बन भाई लेख तो एंकल यहां पर एक बार इससे पहले एंगल कॉंचा बी ओसी इक्वल टू कितना वे 90 डिग्री यह वल एंगल्स एंगल बी ओसी इस इक्वल टू 90 डिग्री लेखिए अकॉर्डिंग टू सनेल ला क्या था सनेल ला साइन आई आई पी लेख दू साइन आई पी बाई साइन आर इक्वल टू म्यू एक्वल टू म्यू क्यास और नो आर की वैल्यू क्या है अभी क्लास है आर की वैल्यू क्या है पूरी कितनी है 180 क्यास और नो तो आर की कितनी है पूरी कितनी देखो 180 है 180 इस एक्वल टू आई पी पलस 90 पलस आर भी सही लिखा मैंने 90 यह बचला गया 90 बच गया वट इदे वैल्यू ओ फार 90 मैंनेस आई पी लेखो आर इक्वल टू 90 मैंनेस आई पी यह बात सही है कि नहीं है तो इस मप्रीट कर दें वैल्यू यह रप कर दूं भई डैग्रम साइन आई पी गारण साइन 90 मैंनेस आई पी इक्वल टू मिउ यह क्या होता है को सो होता भई को साइप इक्वल टू मिउ सही लिगा मैंने यह रप कर दें नीचे बाला तो क्या बन गया तेंजेंट आइपी यह पुरू करना था एक वल्टी में हुए हुए है इसका उल्टा करना आपको भी तेंजेंट आइपी को मान के पुरू करना एक ने डिरी एंगल बनेगा उनके बीच कर पाओगे देखते हैं कितने बच्छे कर पाएंगे है आधिल करतें नेक्स्ट इनकंट पास करवाया था है कि एक कृस्तल के साथ और लाइट क्या होगी थी फॉरू कि करना था था नुसको ने नाम को करना शुरू किया था था भी पर जब आनलाइजर और पोलराइजर नाइटी डिग्री पे हो गए तो इन्टेस्टी कितनी हो गए जीरो गए यह अबजर्वेशन थी एक्सपेरिमेंट्स की भी इस अबजर्वेशन के बेसिस पर आप क्या ला दे सकते हो गए देखो क्यों सब्सक्राइजर एक पॉलराइजर है जोनों जब जीरो पे थे पैरलल थे तो इंटेस्टी मैक्सिमम थी 90 डिग्री पे इंटेस्टी मिनीमम थी किसको से हो करता हुए कोस को से हो करता हुए यह सर नो कोस 90 पे जीरो होता है और जीरो पे वन होता है यह सर नो फिर एक और प्रोलम में यह यह पॉलराइजर है यह इनलाइजर है इसको उल्टा कर दूँ ऐसे 180 पे तब इंटेस्टी मैक्सिम है यह सर नो तो जीरो पे मैक्सिमम और 180 मेक्सिमम कोस में पॉसिबल नहीं जीरवा तो मैक्सिम होगी 180 बे मिनिमम होगी भी माइनेस वन यूज करते हैं अब माइनेस वन को प्लस क्या से करें स्केर करना पड़ेगा इस और नो उस एक्सपेरिमेंट की अब्जर्वेशन पर बताया गया कि जो इंटेंस्टी मिल रही थी किससे अनलाइजर से मिल रही थी और डिपेंड करती थी स्केर अफ को साइंगल किसके बीच का एनलाइजर एंड पोल्डराइजर के बीच का सिंपल साला भी स्मझ में आय इस पूरे एक्सपेरिमेंट की अब्जर्वेशन की बैसी स्पेस सिंपल सा टोपिक किया गया इडिज गॉल लाव मलस्वी इस वंद में आया की नहीं आया भी देखो कॉस्त तो मिल रहा है पक्की बाद अभी प्रॉल्म क्या है वो नेटिव मानेस की नहीं आ रही अब मु वेन वेन बीम ओप बीम ओप कंपलेटली प्लेन पोलराइज यह लिख वाता है पास्त्रोदा अनलाइजर पास्त्रोदा अनलाइजर धन इंटंस्टी अफ लाइज टेंटंस्टी अव लाइज प्रॉल्म के लिख अपर पास्त्रोदा अनलाइजर intensity of light after pass through the analyzer is directly proportional to intensity of light after passing through the analyzer is directly proportional to square of cosine angle directly proportional to square of cosine angle square of cosine angle between analyzer and polarizer cosine angle between analyzer and polarizer ये बुक का वे ठीक है और लिखो तुमारे चरह दिख रहे हैं जीब सा लग रहे हैं लिकिये, it state that state that the intensity of it state that the intensity of polarized light intensity of polarized light after passing through the analyzer after passing through the analyzer is directly proportional to square of square of cos angle या cosine angle पुरा तो cosine नाम होता उसका सकेर ऑप कोसाइन एंगल बिट्विन अनलाइजर और भूरायजर बिट्विन एनलाइजर एंड ए पॉर्राइजर दखोया लिख होया गया भी intensity i is proportional to को स्केर ठीटा भी ठीक है जो इसंगे लेंगी उटेपेंड करेंगी उनके एंगल के कॉस के स्केर की पेपर भी कर पाओगे i is equal to i naught कॉस केर थिटा i naught क्या है maximum intensity i naught क्या है maximum intensity यह कोई निकाला गया है यह भी पूरो करेंगा शुटा से पॉइंट को ठीक है यह तो यह है simple by theoretical sections भी कैसे बना सकते हैं कर लोगे अब आपके पास दो चीज़ें कौन कौन चीज़ें है एक analyzer एक पॉल्डराइजर है पहले light pass की किस से पॉल्डराइजर से यह पॉल्डराइजर है यह analyzer है इनों गुमा रहे हैं लोग तो कुस तो एंगल बनाएंगे अपस में तो मैं कुछ एंगल बना लेता हूं पहले मान लेते हैं यह आपका क्या है analyzer अभी क्या यह analyzer और यह क्या है पॉल्डराइजर कुस तो कैसे तो एंगल तो होंगे सही है कि नहीं है एक analyzer एक क्या है पॉल्डराइजर अब यह देखिएगा जब लाइट एनलाइजर से पास करेगी तो एक चीज़ बलो कर देगा हो एक तो उसी के कोडिंग पास करेगी अगर ग्रिल ऐसी है तो लाइट ऐसी जाएगी एस और नो तो जो एक वेक्टर होगा देखो भी दो वेक्टर हैं राइट के पास इलेक्ट्रिक फिल्ट और मेग्नेटिक फिल्ट कोई एक तो बलोक होगा पक्की बार क्या सब्सक्राइब कासे नो इस जंगले से कौन से पैन बार जाएंगे इसी लेवल कि होंगे तो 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 फालो कर देगा है यानि अगर मैं चैक करूं कि कुछनों कुस्त देखो आपने वेव की फोम में जाडानना है तो वेव फोम में कैसे डालते हैं में लोग वाई इस एक्वल टो ए साइन ओमेगा टी कुछनों कुस्त देखोगा वेव का या सर नो तो माल लेता हूं लिख लीजिए लेट ए क्या है लेट ए इस दा इस दा एंपिलिट्ूड ओफ ए इस दाएम्पिलिट्यूड ओफ Эलेक्त्रिक फील्ड बेक्टर ए इस दा एम्पिलिट्यूड ओफ एलेक्ट्रिक फील्ड बेक्टर k cheapoch इसका मुतलब क्या भाई तेखो वेफों में तो है कुछ नो कुछ तो आएगा भी मैं इंट्विट तो आएगा अब प्रोड्लम क्या यह एक डिरेक्शन कैसे होगी एंप लुट किस डिरेक्शन में होगा जी डिरेक्शन में अनलाइजर होगा भी उसी तरफ से आएंगे सार इसार नो कर पाओगे और अनलाइजर फोलेजर में कुछ एंगल बना रहे हम लोग कितना एंगल है यह से रख्या के यह से कुछ तो आगल बना कि ना 0 है ना 180 है ना 90 है कुछ तो बनाएं बीच का एंगल बाद में गुमा लेंग इसको ठीक है अगर मैं इस एको रिजॉल कर में इस तरह कौन साइगा कि इतना एक और इसके बिल्कुल पर पेंडिकुलर भी एस अर ना तरह है अब पॉल्ड्राइजर से कौन पास होगा लाइट कॉनसाइट पास हो जोशी डिर्यक्शन मैं होगी इन इसलिए तो मनें पास करवाइ थी लाइट है तो यह वाले इस ब्रोकुर दैगा यह पॉल्ड्राइजर से वक्तों काम नहीं आगी और तो पास कौनशी होनी वाली है यह पास होनी वाली है यह सर ना तो यह एक कोस्टिटा क्या है हैक्यूल मैं पता आपको इंटेंस्टी या इट फो को कि यू सका और यह क्या है ग्यूं हैं तो ना यह को हुएगी तो पता हो ना चाहियत पर dism teenagers स्केर बीश है सर नो तो इंटेंश्टी से तो पास करेंकी पी उसका वेल्यू कितना होगा डाइच एक बार उसके बात करते हैं तो इंटेंश्टी इस इंटेंश्टी क्या होती यह परफोर्ट्स टू है amplitude square भी यह बाद सही है कि नहीं है तो I proportional to कितना A cos theta का square भी सही लिखा है question डालिएगा I is equal to K A square cos square theta सही है कि नहीं है Yes or No क्यों सुनिये है I maximum कब होगी I is maximum I maximum क्या लिखते हम लोगे I ampliute लिखते है I note कब होगी जब cos theta maximum होगी और तो कर दिकत ही नहीं है और कितना होता है 1 होता है maximum Yes or No value उता रहा हूँ है ठीक है कितना होता है 1 अगर इसको 1 कर दूँ तो कितना अंसर आएगा I note का यह I note होगे भी I note होगे is equal to k a square यह नहीं मैं k a square से कह ले सकता हूँ I note ले सकता हूँ तो मेरा अंसर क्या है I is equal to I note a cos square theta यह प्रूवी हो गया भी स्वंज में आ रहा है के नहीं आ रहा रखता है इनोंने डियागरम ऐसा था हमारे पास तीन पोल्राइड लगा रखता है कितने पोल्राइड है 3 पोल्राइड है ABC ठीक है at 60 degree to each other 60 degree to each other question यह था what is the intensity of light after passing through the sea intensity of light after passing through the sea यहाँ पे I intensity दिराखी थी initially I note मुश्किल नहीं था यह डियागरम दिराखा था तो उड़ी वादे पता निक्या दिराखा यह डियागरम था से हम भी क्यों दिया था वी हव थ्री पोल्राइड आप्टर पासिंग थो इच अदर दन फाइंड आप दो इंटेंस्टी आप्टर पासिंग थो दास सी भी सिंपल लाइन में बिल्कूं सिंपल कसंदे रखा था अब दिक्कत क्या है करो अब यह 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 इंटेंस्टी आई जा रही है इस तरह क्या था सब्सक्राइब पर्मुले के इस तो पहला 60 किसकी है किसी की नहीं बाई तो एकला हो तो इसको हरा जभू अनितेशा हैं स aún तो यह किसके साथ है यह पहला एक यह मैरे बास दो भूलो तो क्या हुगा इसको हाप कर B बीट बाइब अब्र दो डो वेक्टर एक को बखते एक बदेगा सर्व इंटेस्टि पहले से क्या हो जाएगी पहले ही हाँ पहले हं यह किसको पास करने देंगा इस वालो को इनको फिलो क्रदेगा तो इंटेस्टी हाँ होगे दो तरीके चाने के लाइट के एक ऐसा, एक ऐसा, एक को ब्लोग कर दिया, एक मज़ के सरफ, तो इंटेस्टी पहले से क्या होगी, हाप, इसको कि, इसां पर कितना इंटेस्टी आया, आई नोट वाई टू, सही है कि नहीं है, एनीज ने लैट को पोलराइज कर दिया भी, यहां से, अब इनके बीच में कित आई नोट को स्केर थेटा, यहां पे भी कितना जाएगा, इसका मैक्सिमुम कितना है, तो आई कितना होगा, आई नोट वाई टू, इसका मैक्सिमुम होगा, इससे उपर दा ने था, यहां से अर नो, को स्केर, कितना था, 60 डिग्री, को सिक्स्टी कितना होता है, वन बाई हो तो कितना हो गया 1 by 4 तो कितना हुआ इसके लिए मैक्सिम हुआ है यह जार नो इसके इंटेस्टी कितनी होगी सी के लिए इसके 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 लिए मैक्सिम कितना है आई नोट भाई एट फर्म लगा रहा हुआ हुआ है कोस स्केर 60 डिगरी अगें तो 1 by 4 तो 8 कितना हुआ 32 इस इस दांसर से पहले सा पहला तो हाप करेगा इसी बात हुआ है यह सर नो अगला एंगल के कोडिंग पर्स्ट में क्या यूज कर रहे हो सर अभी इमालेस वाले लोग तो यूज नहीं करें जो इंटेस्टिक देखिए एक एक श्रफ आपके पास पोल रहा है जरा भी तो क्या क्या करेगा लाइड आ रही है दो वेक्टर में हैं एलेक्ट्रिक कर मैगनेटिक किसी एक को बलो कर दूप लेड़ा करेंगा हाफ करेंगे और दो कम गुमा रहे हैं अब यहां पर शॉक्त कर लेंट मोग यह दो गोडिंग कर रहा है रहा है यह क्यों इस तरह क्यों साथ एक शुछ लिए क्यों से लिखिए, two polarizing seat, two polarizing seat are placed, two polarizing seat are placed with their planes, with their plane parallel, with their plane parallel, so that light intensity transmitted, so that light intensity transmitted is maximum, okay, light intensity is maximum, okay, आगे लिखे, through what angle, through what angle must either seat, must either seat be turned, either seat be turned, so that, so that light intensity, so that light intensity drop to half, light intensity drop to half, the maximum value, drop to half the maximum value, को ओक्यों सुन नहीं है, लेकिन ठीक लग रहा है क्यों सुनिये करने में, आई नॉट को स्केर्थिट अब यह ना, क्यों सुनिये है कि कितने angle पर रखें, कि intensity, maximum का हाफ हो जाए भी, सिदी सी बाद आपको आई दे रखा भी, तो आई के वालु कितने है, आई नॉट बाइटो इतना करना पर रहा हो जाए तो कितना हैगा, आई नॉट बाइटो इकवल तो आई नॉट इकवल तो को स्केर्थिट अब, आई नॉट दे रहा है को स्केर्थिटा इकवल तो वनby अंडरूट टू, कितना angle होगा, 45 degree इतना ही मतलिकना, गुल्त इकर होगी, एक और angle पे होता हो, कौन सा angle हो, 13095 या heightened 135 diggry या पता ने चरहा कौन सा है यह 45 पर है यह 135 अब लिखने यह लिखिये और लिखिये वी कितना 135 था ना स्वाज में आई बात है करके square हम तो अगर minus को प़्या Pr toss कि दोनों वेलिड दूखनी आपके यह गलती करो कि नहां पर स्टकैस्वेश्वन्स इभी और लेकर ऊज़ेगा भी क्लास पॉल्राइड्स थी लिखो क्या होता है कि पॉल्राइड्स अर्दा सब्स्टांस पॉल्राइड्स और दा सब्स्टांस वीच गैन which can polarize the light which can polarize the light simple है भई जो substance किसको क्या करें light को polarize कर दें भी example करते है कुछ example लेखिए लेखिए natural polarite natural polarite एक अमने यूज किया हुआ है crystal किसा crystal था हो tourmaline crystal लेखिए यह tourmaline crystal क्या है के mcq क्यों सकते है tourmaline crystal tourmaline crystal क्यों सा है natural polarite और भी है बहुत एक example हमारे पस ठीक है फिर उता artificial polarites लिखिए artificial polarites भी लिखिए एक नाम है बुक में वह लिखवाता हूं बस लिखिए क्यों इन आइडोसलफेट भी की यूज क्या है पोल्ड़ाइड इसका भी इसमें लिखिए यूज ओ पोल्ड़ाइड भी बदा कोई इसके पाइलिए इसके पाइलफ वेंगे यूज लिखिए इस ये इफ इस यूज हिन पता नहीं किया बलते सामने मारे इसको ड्रक को वींडशील्ड है जो हवा से आपको क्या करती है फ्रोटेक्ट करती है भी इंडशील्ड औवद विकल्स चुआ अवाइट था ड्ट्यक्स ऍया कि कि एफ सलिए दागिर्ध आ ृप लाइट कि लाइट इसे में ट्यू आइट अफ लेटinaryiddelar has just for the artwork ऐगे क्या हूं और किसरों कि अब्यार श्रेंग का मेल में आपके में चंड करय न फंदना श्रूर से कुछ जब तक दिखता देखता नहीं है उसको अवाइड करने के लिए विंड्शील्ड पर क्या लगया होती है पोल्टर एड्स की प्रेड लगती हाफ सीट्स के उपर देखा है यह सर नो दुसरा आगे लिखिए ुचिंटी नुट्टे संग्लासी विंडे और लिखिए खेल उबल्रें माउक्रोड का में recommending इम्रुमाइड माइक्रोड लिखिए कि आपके लैंस से पहले से covering होती है पो राइड की माईकरिशकोब देखा हैं आपने देखा हां मीरर लगा होता हुपि क्या काम है जो कि मुझे ने काम होता है ना भी क्या काम भी इसकों बिट रखा बाइव जेखा हो यहां मैक्रसकॉप बना तो लेते हैं पता है नहीं चलता और क्या होदा कि बार लेब ओड़रीज में लाइट नहीं होती है वह लाइट को रिफिल्ट करता है लैंसे के फ़राओ थो थो थ होते हैं लीस फॉस вониच आख Ἁलेफे हैं तो कि बनाएट पोहलो के नेक्स डंट ऑलिएगा मैं कि city कि इडिज इन थ्री डाइमेंशिनल पिक्चर्स और होलोग्राम्स भी होलोग्राम देखें आप लोगों ने आपकी बुक्स पे लिखा होता है औरिजिनल्टी का मार्क लगे होते है पता है कि एक्च्वल में तीन चार लेयर हैं पोल्राइडिस की हो आपके होलोग्राम्स में चार पांच लेयर होती हैं पोल्राइडिस की दिखता है आपको औरिजिनल्टी रंग दलता ऐसे हो कर लोगे नेक्स लिखिएगा इट इस यूज़ तो टेकिंग दा इट इस तो टेकिंग दा पिक्चर आप कलाउड्स भी अगर आप मुवी बना रहे हो और गाने के अंदर शीन चीए बादलों का कहां से लेकिया होगे बाई आज गल तो चलो डिच लेकर के बना लिया जाता है वी परनानी फिल्मों में कैसे बनाते थे पका उनकी देखा न मूवी गाण में पांच मिरत कैमरा अशे गुम दा उपर निचे भी देखाने के लिए दिखाने के लिए देखा होगा कि नी देखा होगा तो अगर आपको बदल दिखाने है तो कैसे देखाओं बदल थबड rain करों के बादल करऊगे तो क्या करते हो गलास इग आपके झो के लेंज पर पोल एक रिद्द नियुज़ के लाती है बादल हो की सिप के इवी तो एक्शितों पिक्चर दिखता ना तो बदल दिखते है यं दिखत आ से झाल झाल